तो मैं एजाज फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में हमारे सामने क्वेश्चन क्या है, आइए इसको समझ लेते हैं। क्वेश्चन है, मदन और ड्राइवर के बीच के विवाद, विवाद मतलब होता है झगड़ा, के द्वारा कहानीकार, कहानीकार मतलब इस कहानी को जो लिखा है, जो लेखक है, उसी को कहानीकार बोलेंगे। कहानीकार क्या बताना बताना चाहता है, मतलब समझिए, मदन और ड्राइवर का विवाद होता है, झगड़ा होता है। उस झगड़े के माध्यम से कहानीकार जो लेखक है वो क्या बताना चाहता है, इसको हमें उत्तर में बताना है। तो उत्तर में जाने से पहले आपको बेहतर ढंग से समझाने के लिए मैं आपको कुछ बता रहा हूं, उसको ध्यान से समझिए। सेन साहब एक अमीर आदमी था और इसी के फैक्ट्री में काम करता था मदन का पिताजी। ठीक है, मदन का पिता कहाँ काम करता था? सेन साहब के फैक्ट्री में। और यहाँ जो ड्राइवर कहा गया है वो सेन साहब का ड्राइवर है। एक दिन मदन और ड्राइवर के बीच विवाद हो जाता है, झगड़ा हो जाता है, तो उसके माध्यम से क्या कहना चाहता है उसको समझिए उत्तर में। देखिए, मदन एक दिन सेन साहब की नई चमकती काली गाड़ी को केवल छूते हैं। यानी देखिए, सेन साहब के महल में एक चमकती काली गाड़ी थी, तो उसको छुआ छुआ था केवल मदन। क्या किया था? उसको छुआ था। तो सोफर द्वारा मदन को घसीटा जाता है। सोफर का मतलब होता है ड्राइवर। तो ये जो ड्राइवर है ना, ड्राइवर के लिए सोफर का प्रयोग किया गया है कहानी में। तो सोफर द्वारा मदन का मदन को घसीटा जाता है, मतलब पकड़ करके उसको दूर किया, घसीटा। तो आगे देखिए, देखिए, मदन झड़पते हुए सोफर के अत्याचार का सामना करने का प्रयास भी करता है, कोशिश भी करता है। मदन को जब घसीटा जाता है तो वो सोफर के ऊपर, ड्राइवर ड्राइवर के ऊपर झड़पता है, ड्राइवर से लड़ने का प्रयास करता है। तो देखिए, इस विवाद के द्वारा, ये जो विवाद देखिए आप ऊपर में यहां से यहां तक, इस विवाद के द्वारा कहानीकार बताना चाहता है, कहना चाहता है कि मदन द्वारा सोफर का मुकाबला करना, यानी मदन सोफर पर जो झड़पता है, सोफर यानी ड्राइवर के साथ जो मुकाबला करने का प्रयास करता है, उस मुकाबला करने का मतलब सोफर का वो सामना करता है, अत्याचारों पर विजय प्राप्त करने का प्रयास है। यानी ये जो सोफर का मुकाबला किया है मदन, तो ऐसा लग रहा है जैसे मदन अत्याचारों पर, जो अत्याचार करते हैं, जो हम लोग पर जुल्म करते हैं, उस पर विजय मतलब जीत प्राप्त यानी पाने का प्रयास है, कोशिश है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।